नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ajay Choudhary, आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ। और आज हम बात करने वाले हैं REET Exam 2018 के लिए जो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र है उसकी यूनिट सेकंड थी अधिगम के सिद्धांत। उसमें अधिगम के जितने भी महत्वपूर्ण सिद्धांत थे वो सभी हम कंप्लीट कर चुके हैं, चाहे वो बड़ा से बड़ा सिद्धांत हो और चाहे छोटा से छोटा सिद्धांत हो। उसी सीक्वेंस में नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है यूनिट सेकंड का ही, वो है चिन्तन और चैप्टर नंबर 13 है। यानी मैं सेकंड यूनिट के अब तक 12 चैप्टर कंप्लीट कर चुका हूं और ये 13वां चैप्टर है। इसके अलावा जो फर्स्ट यूनिट थी वो सारी कंप्लीट कर चुका हूं। देखिए, इसके साथ मैं एक चीज़ बता दूं कि इसके 2-3 वीडियो और बनेंगे इस यूनिट के, जैसे एक मोटिवेशन वाला बचा है टॉपिक इस यूनिट में। इसके बाद में पूरी सेकंड यूनिट का आपसे टेस्ट लिया जाएगा 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन का। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे। और इन 12 वीडियोस में प्लस आज का जो वीडियोस हैं, मैंने हर वीडियो में वैसे भी लगभग जो टॉपिक पूरा होने के बाद में उस टॉपिक से रिलेटेड हमेशा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं, तो वो क्वेश्चन हो गए आपके। और अब जो 50 क्वेश्चन मैं दूंगा इस सेकंड यूनिट के, तो आप अपनी जो तैयारी है उसको लगातार साथ साथ कंप्लीट करके रखिएगा। जब भी टेस्ट लेना होगा उससे लगभग 1 या 2 दिन पहले आपको सूचित कर दिया जाएगा कि इस दिन आपका टेस्ट पेपर लिया जाएगा, तो आप अपनी तैयारी को कंप्लीट रखिएगा और बहुत अच्छे से, ताकि आप पूरी तैयारी के साथ दे सकें। देखिए, जो चिन्तन है, टॉपिक है, ये इस दृष्टिकोण से इतना महत्वपूर्ण है कि REET Exam 2016, उस 16 से पहले का जो एग्जाम है 15 में, तब ये एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन चिन्तन से लगातार आ रहे हैं। पिछले दो वैकेंसी रीट की जो पिछली दो भर्ती हुई है, दोनों भर्तियों में लगातार इससे क्वेश्चन पूछा गया है। अब आप देखिएगा, मैं आपको क्वेश्चन दिखा, अब आप देखिएगा क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार मैं दिखा रहा हूं आपको। चिन्तन मानसिक क्रिया का पहलू है, ब्लैंक स्थान है जिसे हमें फिलअप करना है। ये क्वेश्चन कब आया है ये आप देखिएगा, REET Exam 2016। Next question REET Exam 2015, दोनों ही चिन्तन से संबंधित हैं, ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक और नन। दूसरा क्वेश्चन है, चिन्तन प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण है, ये REET Exam 2015 में आया है। चित्र, प्रतीक और चिन्ह, मांसपेशी क्रियाएं और भाषा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन है इस टॉपिक से और लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो अब हम बात करेंगे इसके टॉपिक के बारे में। तो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, पूरे टॉपिक को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला है चिन्तन यानी Thinking। अब ये Thinking क्या होता है, देखें एक बार इसके ऊपर मत जाइएगा कि बुक के अंदर क्या लिखा हुआ है या नोट्स में क्या है। ये मान लीजिए एक व्यक्ति का मस्तिष्क है, ये एक व्यक्ति है जिसका दिमाग है, चिंतन क्या होता है? हमारे सामने कोई भी जब समस्या आती है, सबसे पहले क्या आएगी? समस्या। जब समस्या आएगी तो उस समस्या का समाधान करने के लिए हम क्या करेंगे? हम सोचेंगे, थिंक, ताकि उस समस्या का क्या हो जाए, समाधान हो जाए। उसके लिए हमने, हमें जितने भी एस्पेक्ट सोचने पड़ सकते हैं, जितने भी तरीके से हम सोच सकते हैं, उतने तरीके से सोचने का प्रयास करेंगे। दूसरी बात, जो रियली फैक्ट हैं या जो चीजें हमने प्रत्यक्ष की है कभी हमारे सामने, वो चीजें भी हमारे दिमाग में आएगी ताकि बेहतर तरीके से समाधान कर सकें। साथ ही जो पूरी तरह से काल्पनिक होते हैं आइडियाज, वो भी हमारे दिमाग में आएगा। तो कुछ बेसिक सी चीजें हैं जो प्रैक्टिकल है। अब देखिए, मानव में व्याप्त ऐसी मनोवैज्ञानिक क्रिया जिसमें वह समस्या विशेष के समाधान के लिए, क्या कहा इसने, समस्या विशेष के समाधान के लिए सोचता है, विचार करता है, चिंतन कहलाता है। आप समझ गए होंगे कि एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, मनोवैज्ञानिक है ना कि शारीरिक, शारीरिक नहीं है ये। सोचने का काम जो है वो मानसिक रूप से होता है, ना कि हाथों से, पांव से। अगर आपको भोजन बनाना हो तो आपको अपने हाथों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, लिखना हो तो हाथों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, लेकिन अगर सोचना हो तो अपने मस्तिष्क का। तो चिंतन एक मनोवैज्ञानिक क्रिया है जिसमें वह समस्या विशेष के समाधान के लिए सोचता है या विचार करता है, इसे चिंतन कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि चिंतन क्यों करता है व्यक्ति, या पढ़ चुके हैं, अभी बताया मैंने, समस्या समाधान के लिए। चिंतन प्रक्रिया किसके आधार पर चलती है? प्रतीक और चिन्हों के आधार पर, सिंबल और साइन। अब देखिए, एक बार यह समझिए आप कि जो भाषा है, क्या भाषा के अभाव में चिंतन हम पूरी तरह से कर सकते हैं? सपोज कीजिए कि मुझे एक एरोप्लेन बनाना है, मुझे एक एरोप्लेन बनाना है। अब उस एरोप्लेन के लिए मेरे दिमाग में कोई तो चीज आएगी, वो साइन के रूप में आ सकती है, कोई सिंबल के रूप में आ सकती है, लेकिन जब तक भाषा ही नहीं होगी, मैं मेरे मन में कैसे सोचूँगा कि मुझे किसी जहाज का निर्माण करना है, मुझे किसी एक ऐसे यंत्र का निर्माण करना है जो हवा में उड़ सके। ये चीजें जो मैंने बोली है ये हमारे दिमाग में चलती है भाषा के रूप में। तो क्या भाषा के बिना हम सोच सकते हैं? असंभव होता है भाषा के बिना। जैसे पशु है, पशु भाषा के अभाव में ये जो मनन और चिंतन का कार्य है ये पशु नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि पशुओं की भाषा जो होनी चाहिए, जो शब्द, वो नहीं होते, और इस वजह से जो चिंतन मनुष्य कर सकता है वो पशु नहीं कर सकता। उसके बाद में चिंतन तथा कल्पना दोनों ही ज्ञानात्मक और रचनात्मक मानसिक प्रक्रिया है। अब देखिएगा, चिंतन और कल्पना, मैंने आपको ऊपर बताया कि एक व्यक्ति जब किसी भी चीज़ के समस्या के समाधान के लिए सोचेगा तो एक तो वो चीज़ें सोचेगा जो वास्तव में घटित हुई है, जो जिस चीज़ का उसने प्रत्यक्ष किया है, और दूसरा पूरी तरह से काल्पनिक, उस चीज़ का समाधान करेगा। हमारे भी मन में विचार आते हैं, हम भी ऐसी ऐसी कल्पनाएँ करते हैं। जैसे कोई व्यक्ति ये भी सोच सकता है कि मैं एक दिन देश का पीएम बनूँगा, वो फील कर सकता है कि मैं पीएम की जो चेयर है उस पर बैठा हूँ। तो हमारे मन में हमारा जो मस्तिष्क है वो दोनों तरह के विचार लाता है, ज्ञानात्मक और रचनात्मक। किसी चीज का निर्माण करने के बारे में, जैसे मान लीजिए जहाज है, उसका निर्माण करना है तो वो इसमें आ जाएगा रचनात्मक में। किसी कोई समस्या का समाधान से संबंधित हमारे पास विचार लाना है, वो ज्ञानात्मक कहलाएगा। उसके बाद में कुछ थिंकर हैं, उन्होंने अलग अलग डेफिनेशन दी है चिंतन के बारे में, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले है गैरेट। गैरेट कहते हैं कि चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार है जिसमें सामान्य रूप से प्रतीकों का प्रयोग होता है। प्रतीक मतलब सिंबल, कोई भी सिंबल हो सकते हैं, कोई भी प्रतीक हो सकते हैं। अक्षर हैं, जैसे जो आपके सामने लिखे हुए हैं, ये भी एक प्रतीक है। चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार है। अदृश्य इसलिए कहा गया है कि क्या चिंतन करता हुआ व्यक्ति जो है वो ये दिखता है, क्या वो चीज ये दिखा रहा है कि देखिए मैं चिंतन कर रहा हूँ। अगर आपने अपने हाथों से शारीरिक रूप से कोई भी कार्य किया तो वो व्यवहार दिखता है, लेकिन चिंतन कैसा है? अदृश्य व्यवहार है। अब आप इसको कैसे याद करेंगे? इसकी शॉर्ट ट्रिक है। गैरेट में देखिए ये क्या लिखा है, रेट। रेट क्या होता है? चूहा, आप सभी जानते हैं। चूहा जो होता है वो हमारे हाथ नहीं आता, घर में होगा तो हाथ नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि स्पीड बहुत तेज होती है, वो थोड़ी देर में क्या हो जाता है, अदृश्य हो जाता है। और फिर वो जब भागा था तो अपने पीछे जो चिन्ह छोड़ के गया था, जो सिंबल छोड़ के गया था, फिर उसी के आधार पर हम उसको ढूंढते हैं कि उसका बिल कहाँ पे है। अब देखिए जब भी गैरेट का आएगा या अदृश्य व्यवहार की बात आएगी या सामान्य रूप से प्रतीकों का प्रयोग की बात आएगी, तो आप गैरेट में याद रखना है रेट, और रेट क्या हो जाता है, अदृश्य हो जाता है। अब नेक्स्ट डेफिनेशन याद करते हैं। उसके बाद में है रोस की डेफिनेशन। रोस ने क्या दी है? चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है। चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है। अब देखिएगा कैसे याद करेंगे। रोज से याद करना आपको रीस। रीस क्या होती है? गुस्सा। जब व्यक्ति को रीस आती है तो उसका मानसिक करने की क्षमता, जो मानसिक क्रिया करने की जो क्षमता है, जिससे वो ज्ञान की बातें सोच सकता था, वो सब क्या हो जाती है? नष्ट हो जाती है, खत्म हो जाती है, समाप्त हो जाती है। जब व्यक्ति को रीस आती है तो उसकी मानसिक क्रिया क्या हो जाती है? पूरी तरह समाप्त हो जाती है। जो ज्ञान की बातें सोच सकता था वो पूरी तरह से क्या हो जाती है? समाप्त। क्यों? क्योंकि जब हमें रीस आती है तो हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है। ये मानसिक क्रिया ध्यान में रखना है रीस के साथ में।
और क्या सोचता है मस्तिष्क? ज्ञान की बातें। नेक्स्ट है वैलेंटाइन। वैलेंटाइन की जो डेफिनेशन है वो पहले भी बहुत बार आई है। मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से चिंतन शब्द का प्रयोग उस क्रिया के लिए होना या किया जाना चाहिए, उस क्रिया के लिए जिसमें श्रृंखलाबद्ध विचार किसी लक्ष्य की ओर अविराम गति से प्रवाहित होते हैं। अब आप इसको याद कैसे करेंगे? आप ऐसे याद कर सकते हैं कि श्रृंखलाबद्ध विचार, वैलेंटाइन, मैंने आपको पहले बताया था वैलेंटाइन। वैलेंटाइन में आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जो वैलेंटाइन डे का महीना कौन सा था? फरवरी। तो वैलेंटाइन डे का जो महीना होता है फरवरी वाला, उसमें एक प्रेमी अपने दूसरे प्रेमी को अपने विचारों का आदान प्रदान करता है, श्रृंखलापूर्ण। अब आप देखिएगा कैसे याद करेंगे। जो ही वैलेंटाइन नाम आएगा, आपको याद रखना है कि एक प्रेमी अपने दूसरे प्रेमी को, ये जैसे मान लीजिए ये प्रेमी है और ये इसकी प्रेमिका है, ये श्रृंखलाबद्ध विचार जो एक साल से इसने मन में विचार दबा रखे हैं, वो अब अपने विचार प्रकट करेगा किसी लक्ष्य की ओर। ये लक्ष्य है कि मुझे इस तक अपने विचार पहुंचाने, अविराम गति से प्रवाहित होते हैं। बस इतना ही मिलान करना है इसमें। अब उसके बाद में हम बात करते हैं चिंतन के साधन कौन-कौन से होते हैं। अब देखिए, पर जो चिंतन के साधन कौन-कौन से हैं, तो ये तो बुक के अंदर लिखे हुए हैं, जैसे कि जो आपके सामने ये मैटर है चार, बिंब, संप्रत्यय, प्रतीक चिन्ह, जो प्रतीक है सिंबल और जो चिन्ह, और इसके अलावा लैंग्वेज। अगर आप इनको ना भी पढ़ें तो आप सोच के देखें कि आप चिंतन किस प्रकार से कर सकते हैं, हमारे साधन कौन-कौन से हैं। बिंब यानी इमेज। जब आप सोचते हैं तो आपके सामने कोई भी फोटो वगैरह, चाहे किसी व्यक्ति के बारे में सोचें, चाहे किसी जहाज के बारे में सोचें, चाहे देश के पीएम के बारे में सोचें, सबसे बड़ा जो एक तो हम क्या है, इमेज के रूप में किसी भी चीज के बारे में विचार कर सकते हैं। जैसी समस्या होगी उसी प्रकार का हमारे मस्तिष्क में समाधान आएगा और उसी प्रकार के विचार आएंगे। संप्रत्यय कंसेप्ट, देखिए संप्रत्यय क्या होता है, जो एक पूरे सामान्य वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है उस कंसेप्ट को कहा जाता है संप्रत्यय। जैसे मान लीजिए इस दुनिया की जितनी भी गायें हैं उन गायों का जो प्रतिनिधित्व करता है गायत्व। ये जब फिलोसॉफी पढ़ते हैं तो उसमें टर्म आता है संप्रत्यय का, यानी सभी गायों का प्रतिनिधित्व करने वाला विचार कौन सा है, संप्रत्यय, उसे हम कहेंगे संप्रत्यय गायत्व, जो कि हर गाय में विद्यमान है। उसके बाद में आता है प्रतीक चिन्ह, सिंबल या साइन के रूप में। जैसे मान लीजिए पुलिस वाला खड़ा है, आप बाइक लेके गए हैं तो लाल लाइट जलेगी तो आप रुकेंगे, जब सिग्नल आएगा ग्रीन लाइट का तब आप रवाना होंगे। तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं, हमारे दिमाग में सॉरी याद नहीं, चिंतन कर सकते हैं। फिर उसके बाद में है लैंग्वेज।
ये तो मैन है ही, बिना लैंग्वेज के हम सोच ही नहीं सकते। उसके बाद में आता है चिंतन के प्रकार कौन कौन से हैं। तो देखिए चिंतन के प्रकारों में सबसे पहला है प्रत्यक्ष या मूर्त चिंतन, दूसरा है अमूर्त चिंतन, तीसरा है विचारात्मक और फोर्थ है सृजनात्मक चिंतन। बहुत सिंपल सा अर्थ है इनका। विचारात्मक को तार्किक भी कहा जाता है। अब देखिए, सबसे पहला प्रत्यक्ष और मूर्त चिंतन। प्रत्यक्ष और मूर्त चिंतन क्या होता है? जैसा कि नाम से क्लियर है, जिस चीजों का हम अनुभव कर चुके हैं या जो चीजें हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध हुई है। जैसे मान लीजिए फ्रिज है, अब फ्रिज हो गया खराब, अब उसे सही कैसे करना है, हम यूं ही बैठे बैठे सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तो हमारे दिमाग में जो छवि आएगी वो किसकी आएगी? फ्रिज की आएगी, जिसका हमने प्रत्यक्ष अनुभव किया है। अमूर्त चिंतन, अमूर्त यानी जो हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध नहीं है उसे कहा जाता है अमूर्त चिंतन। और दुनिया में सबसे ज्यादा जो आविष्कार हुए हैं, जो खोजें हुई है, वो इसी अमूर्त चिंतन के फलस्वरूप हुई हैं। ये पूरी तरह से कल्पना पर आधारित होता है, काल्पनिक। जैसे मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि कोई वैज्ञानिक है, उसने पहली बार सोचा कि मुझे कोई ऐसा यंत्र बनाना चाहिए जो आसमान में उड़ सके। उसने मन में क्या की, कल्पना की, उसने अमूर्त चिंतन किया। और इसमें सबसे बड़ा रोल भाषा का भी है, बिना भाषा के व्यक्ति सोच नहीं सकता कि मैं मन में कोई ऐसी चीज बनाऊं, उसने मन में विचार किया जो हवा में उड़ सके। भाषा का प्रयोग, बिना भाषा के नहीं सोच सकता, और उसने हवाई जहाज का निर्माण कर दिया। तो अमूर्त चिंतन के द्वारा बड़ी से बड़ी जो खोजें हैं, बड़े से बड़े जो आविष्कार हैं, वो हुए हैं। उसके बाद में आता है विचारात्मक। विचारात्मक को मैंने आपको बताया, इसको तार्किक भी कहा जाता है। जैसे मान लीजिए कोई लक्ष्य है हमारे सामने और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो हम विचार करते हैं, प्लस सरल विचार नहीं, जो मुश्किल विचार माने जाते हों, जटिल विचार माने जाते हों, उनसे संबंधित होता है, जो विचार तर्क पर आधारित हो। और सबसे महत्वपूर्ण अगर इन चारों में माना जाता है चिंतन का प्रकार, तो वो जो विचारात्मक है इसको सबसे बेहतर माना जाता है। उसके बाद में है सर्जनात्मक, किसी नई चीज का निर्माण करना हो तो उससे सर्जनात्मक चिंतन का नाम आता है। अब देखिए एक बार जो है वो हम पूरे चैप्टर को फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले हमने देखा कि होता क्या है चिंतन। मानव में व्याप्त ऐसी मनोवैज्ञानिक क्रिया जिसमें वह समस्या विशेष के समाधान के लिए सोचता है, विचार करता है, वह चिंतन कहलाता है। चिंतन क्यों करता है? समस्या समाधान के लिए। चिंतन प्रक्रिया प्रतीकों और चिन्हों के आधार पर चलती है। भाषा, भाषा का आधार कौन? प्रतीक और चिन्ह। उसके बाद में चिंतन तथा कल्पना दोनों ही ज्ञानात्मक व रचनात्मक मानसिक प्रक्रिया है। उसके बाद परिभाषा है गैरेट की। चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार है जिसमें सामान्य रूप से प्रतीकों का प्रयोग होता है। आपको याद करने की ट्रिक बताई थी, रेट, रेट चूहा, चूहा थोड़ी देर में क्या हो जाता है, अदृश्य हो जाता है। उसके बाद में रोज की थी, चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है। ये आपको रीस से याद करवाया, जब रीस आती है तो जो सारा ज्ञान है वो नौ दो ग्यारह हो जाता है। फिर उसके बाद में है वैलेंटाइन, इनका क्या चीज याद करनी है, जिसमें श्रृंखलाबद्ध विचार किसी लक्ष्य की ओर अविराम गति से प्रभावित होते हैं। इसकी ट्रिक आपको बता चुका हूं। उसके बाद में चिंतन के साधन, बिंब यानी इमेज के रूप में हम सोचते हैं, संप्रतियों के रूप में सोचते हैं, प्रतीक चिन्हों के रूप में सोचते हैं और भाषा के रूप में सोचते हैं। चिंतन के प्रकार, प्रत्यक्ष जिसका साक्षात अनुभव होता है, अमूर्त चिंतन, विचारात्मक और सर्जनात्मक। इनमें सबसे बेहतर कौन सा? विचारात्मक। अब हम करते हैं इसके महत्वपूर्ण। अब देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो REET-2016 में है, चिंतन मानसिक क्रिया का कौन सा पहलू है? ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक और नन। अब आप बताइए चिंतन मानसिक क्रिया का कौन सा पहलू है? नो क्रियात्मक, नो भावात्मक, कौन सा? ज्ञानात्मक। उसके बाद में है चिंतन प्रक्रिया में सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है? चित्र, प्रतीक और चिन्ह, मांसपेशी क्रियाएं और भाषा। अब क्या होगा इसका राइट आंसर? पूरा चैप्टर पढ़ा है हमने, चित्र के रूप में, भाषा के रूप में, प्रतीक और चिन्हों के रूप में, लेकिन मांसपेशी क्रियाएं ये कहीं नहीं पढ़ा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। उसके बाद में है चिंतन एक प्रकार का व्यवहार है, अव्यक्त, व्यक्त और दोनों या कोई नहीं। तो कैसा व्यवहार है, व्यक्त है या अव्यक्त है? चिंतन दिखाई नहीं देता। इसका राइट आंसर क्या होगा? ए, अव्यक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है चिंतन एक प्रक्रिया है, शारीरिक, आर्थिक, मानसिक और राजनीतिक। अब राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर होगा इसका राजनीतिक नहीं, आर्थिक नहीं, शारीरिक नहीं और मानसिक। मानसिक क्रिया है। चिंतन आरंभ होता है किसी इच्छा के कारण, असंतोष के कारण, किसी समस्या के कारण या उपरोक्त सभी। तो इसमें देखिएगा सभी ऑप्शन सही है ये, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। तो देखिएगा ये थे सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, और जहां तक मेरा मानना है ये चैप्टर आपके अच्छे से क्लियर हो गया होगा। पिछले दो सालों में दो वैकेंसीज में लगातार इसमें से क्वेश्चन आए हैं, तो कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन आसान है। आप एक दो बार वीडियो को देखेंगे, अपने क्वेश्चन सोल्व करेंगे तो आपके आसानी से दिमाग में फिट हो जाएगा। और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं पाँच में से ज़रूर बताइए। और इसी के साथ ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।